नमस्कार दोस्तों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शिबी को बता दें कि अगले 24 गंटों के अंदर आप शिबी के जुनकाल में बहुती बड़ी और महत्पुन घटा होने वाली है जहां दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि अगले 24 गंडों के अंदर जो गरहों के जित्री बन रही है इनमें आपको कई बड़ी यशी खुशकब्रियाम पर आपत होने वाली है जहां पर दोस्तों आप शिवी के होस उड़ जाएंगे जहां दोस्तों परंदूस दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि यश में कोच यसे छेतर होंगे जहां पर दुश्मन आपको फांसाने का पूरा जाल बिचा चुका है जहां दोस्तों यश में यूग हैं तो आपके हाथ बड़ा ही इलजाम लगने वाला है जहां दोस्तों अगले 24 घंटों के अंदर आप शिवी को अपने जिवनकाल में थोड़ी शी शावधानी अवशी रखने होगी वरना दोस्तों आप पेना कुछ किये ही बहुत ही बड़े मुझरिम बन शकते हैं यूँ कहें तो दोस्तों आपकी एक अशावधानी आपको बड़े ही कड़्े में डाल सकती है तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप शिवी के लिए राम बान है जो पर जातक आज के वीडियो को अंतर तक ध्यान से देख लेगा उनका जीवन काल में उन्हें वह खुशकबरी प्राप्त होगी जो के अगले चोपी घंटों में उनके किश्मत में लिखा है और दोस्तों जो इन्हें नजर अंदाज कर देगा तो दोस्तों वह जाने अन जाने किश्मत के लिखाशिव अंचित रह जाएंगे अशत्रू के जाल में फंज जाएंगे जियां दोस्तों हम आप शिवी को बता दें दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ महत्मुन सच्चाईवी आप शिवी को बताने वाले हैं कुछ इसे सच्चाइशी आप शिवी को रूबरू करवाने वाले हैं जिनें जानकर दोस्तों आप शिवी के होस भी उड़ेंगे और दोस्तों जब आप यह बातों कुछ उनेंगे तो दोस्तों आप यह बात जरूर ही कहेंगे कि काश आपने यह बात हमें पहले बता दी होती हमारा जिन्दगी ही बदल जाती जियां दोसों इसलिए दोसों आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश्मत कीजिएगा क्यों कि दोसों हम आप शुबी को विदा दे कि आने वाले चार दिनों तक गरहों की बहुती महत्पुन इस्तती आप शुबी के राश्यवालों के लिए रहने वाली है जियां दोसों दोसों हम आप शुबी को विदा दे कि आपके कुंडली में शुकर शनी और गुरु के स्थिती बहुती भागिशाली बनने वाली है जियां दोसों हम आप शुबी को विदा दे कि गुरु का शाता आया श्मी आपके श्ठनि के स्थान पे होने वाले हैं। जिनके के गार दोसों शच नाम का भी शुवियोक कर निर्मान होगा पर दोसों यानि की जहां पर भुलेनात आप शिपी के घर आने वाले हैं pry शाक्छा यािनि की भगवान महा बनि हर्मान जी भी आप शिपी के उनकाल में फ्रशन नहीं रहने वाले ही जे आ दोसों अगले चार दिनों तक दोसों फो भी व्यक्ति इस वीडियो में जो हम बात बताने वाले उन बातों को ध्यान में रखेगा दोसों उन शब razem का ध्यान जीवन बिलकुल ही शबल हो जाएगा और दोस्तों इस धर्ती में कोई भी इशा इंसान नहीं है जो उशे रोक पाएगा जे दोस्तों शफलता पाने शी काम्याबी पाने शी या फिर अपने जुनकाल में तरक्की को पाने शी दोस्तों कोई भी इशान रोकने शक्ता दोस्तों आने वाले चार दिनों का श्रमे आपके लिए बहुत ही भागिशाली शमय है मगवान बोलेनाथ और मातालक्षमी की असीम अनुकमपा आप शिवी को पराप्त होने वाली है जे दोस्तों इसमी श्राक शात आप शिवी की जिवनकाल में धनकी द्वी मताललक्षमी और देवों की देव महादेव आप शिव की जिवनकाल में आने वाले हैं जे दोस्तों इस विडियो में हम आपको शंपुन ज्यानकारी देने वाले हैं कि अगले चार दिनों का ध्यान आपको रखना होगा। जे आपको अबगत गराने वाले हैं। जे दोस्तों भगवान भुले नात और माता लक्षमी आप शिवी के उनकाल के शारे कश्णों को दूर कर देंगे। जे दोस्तों तो एदोस्तों अब आपको बताते हैं। बहुती महतनों रहने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आप शिवी को बता दें कि कौन-कौन शे बातों का आपको ध्यान रखना होगा। जे दोस्तों इसलिए बहुत यदा जरूरी है। और दोस्तों कौन-कौन शे कारे आपके लिए यश्मी लाबकार होगे। शवी बातों के बारे में हम आपको विस्तार शे बताने वाले हैं। तो दोस्तों इन शबी बातों को बिल्कुल ही ध्यान से शुनिएगा जिया दोस्तों शब से पहले दोस्तों हम आप शुक बता दें कि शुक्र का गादा भाव में बल्वान हो जाना जातों को हमेशा शुक धन और सब कुछ प्राप्त करवाते हैं जे दोसो और यश में, शुकर भी आपके रिए बहुती परबल जितितिव में आने वाले हैं, याने कि धनकी दिवी माता लक्षमी आपके जुनकाल में प्रेशन होने वाली है, और शुक शमर्दी आप शुबी के जुनकाल में सब कुछ आने वाले हैं, याने कि दोसो जो भी आर्तिक शमकर से जुड़ी शमदित जो भी शमश्याए है वे आपके जुनकाल से दूर होने वाले हैं लाब के बहुत शारी मोके खुनने वाले हैं जे दोसों यश में शुक्र के स्थिति आपके जुनकाल में अच्छी है तो दोसों माताललक्षमे की शाकषात किरिपा आप प्राप्त वने वाली हैं जे दोसो और यश में आपके कुंडली में दोसों शिव को बनात का भी शिवियों के निर्मान हुआ है जे दोसों समाज में आपको मान शमान भी प्राप्त होते हैं शबी लोग आपके शमान इशली करते हैं कि आपके अच्छे भाव होते हैं बस दोस्तों आप शिवी को बता दे कि इन्हीं के कारण आप शिवी के जनकाल में बहुत ही बड़ी खुश्यवरी भगवान शीव और धनकी दिवी माताल लक्षमी अगले चार दिनों के अंदर देने वाले हैं। तो दोस्तों अगले चार दिनों में आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना बहुत यदा उश्यों होंगे और कुछ कारे करना आपके लिए बहुत यदा जरूरी भी होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को बशाप शुरूश ले करन तक ध्याश देखियेगा। दोस्तों हम हरी के बात आप शिवी को बिल्कूल ही ध्याश रमजाने वाले हैं। हरी के बात आपको ध्याश बताने वाले हैं कि कौन-कौन शी लाब, कौन-कौन शी खुशकवरी आप शिवी को मिलने वाली हैं। जिया दोस्तों, शबसे पहले हम आप शिवी को बता दें कि एश्मी शुक्र की स्थिति आप शिवी के कुंडली में अच्छे होने के वजह से, दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में धन की दिवी माता लक्षमी कि अशिरवात प्राप होने वाली है, अशिम किरप आप शिवी के जुनकाल में आने वाली है। जिया दोस्तों, अगले शार दिनों तर आप शिवी के जुनकाल में जो भी धन से जुड़ी शिमस्याए हैं, जो भी पेशों की दिक्कत है, जो भी अशिक कारे हैं, जो पिछ इसलिए कईश में से पेसों को लेकर आ रहा हैं दोस्तों वेशारी प्रेशानियां अब खत्म होने वाली हैं कि दोस्तों यह शमी धन की दिविमातल लक्षमी आप शिवी के जुनकाल में काफी परशन हुए हैं काफी आप अपने जुनकाल में मेहनत भी किये हैं उन्हें कि भी शिवी बहुत ही अच्छी है जिया दोस्तों शनी काफी शमी से आप शिवी का शाहत दे रहा है काफी शमी से आप शिवी को राहु शे भी बचा रहा है जिया दोस्तों जब जब राहु की शिवी के जुनकाल में परबल होती है तब तब दोस्तों आपके अच्छे कर आप शुभी को बचाते हैं, यानि कि आपके अच्छी कर्म है, शनीदेव को परशन करते हैं और उन्हीं के वज़र से आपको अपने उनकाल में कई बार लाब के इस्तती भी देखने को मिलती है, दोसों कई बार आप शुभी के उनकाल में इससे कार हैं, जो कि आपको लगा ह कि अब ये कार नहीं बनेगा लेकिन दोस्तों फिर भी वो कार बन गया है और आपको जमतकार्शा लगा है लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को इनके फीछे का रहाश बताते हैं कि आप अपने जुनकाल में बहुत यह अच्छे कर्म करते हैं दोस्तों आपने पिछले शमय में बहुत यहादा मेहनत की हैं या फिर बहुत यह व्यदा आपने पिछले शमय में दुख को देखा है जहां दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि पिछले शमय से ही आप पने जुनकाल में इतना मेहनत कर रहे हैं कि दोस्तों आप यह बात किशी को भी नहीं बताते हैं दोस को पतले होगा आखिर इश्वर कब तक हमें संक्र देगाए दुख दे गा दोस्तों बहब शारी विजार आफ्षिबी के मन में चलती हैं लेकिन दोस्तों हम आफशिब को घुदा दे हैं कि एश्वर हमेश्ब आफ्षिबी की साथ हैं कभी विए आपके भाग खराब नहीं हुए, कभी आपको गरों का शुप फल नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों कई बार एशे होते हैं, जब गरों के इस्तिती बदल जाती है, जब बहुत शारेशे गरों के इस्तिती एक्षात हो जाती है, जिनके कारण कई बार शुप पस्तिती का निर्मान होता है, लेकिन द हिपको मिलने यह हिए देर नहीं है नंदेर नहीं है। में कुछ यही समय को लेकर आने वाले हैं। जब दोस्तों की प्रप्ति होगी और आपकी दुश्मन देखते रहा जाएंगी। जिनके कारण दोस्टों कारशित में आपको नहीं कार्यों की प्राप्ति होगी जो भी आपकारी कर रहे हैं उनमें पद्वन्ति हो शक्ति है जो लोग पिछले कैश्मे से बिरोजगार हैं रोजगार की तलाश में हैं या फिर दोस्टों जो लोग पिछले कैश्मे से नई रोजगार की तलाश कर रहे हैं दोस्टों उन्हें शबी की मुनकामनाई यश्मे पोरी होने वाली है क्योंकि शाक्षात देवों के देव महादेव का शॉय आप शिवी के कंडली में पड़ा है जिन के कारण आप शिवी को यह सबी कारियों में लावकी ही वराप्ती होगी परंद्धु आपको कुछ बातों को लेकर सावधन अगले चार दिनों में रहना अगर आप कोई भी इस तरी हो कोई भी पिरूश हो दोसओं किशी के भी शाथ धोखा करने की कोशिश बिल्कुल ही ना किजीगा दोस्तों अगर आप करेंगे जो भी शाय आप शिविके उनकाल में है जो भी आपकी कुण्डली में शीवनाम का शूब्यों है दोस्तों इनका शुपरभभव आप शिवी को देखने को मिलेगा कि दोस्तों आपके अच्चे शुबभभव आपके अच्छे ही कारी के उजशी हमेशवा भगवान भोले नाण आप शुबी के उपर परशन होते ही और आप शुबी के कुंडली में कि यहां पर शुकर शनी और शिव नामका शुविक को निर्मान हो जाए, दोस्तों, नहीं से राज योगका भी निर्मान होता है, जिया दोस्तों। और आने वाली इस चार दिनों का शमय आप सभी के जुनकाल के लिए बहुत ज़्यादा भागेशाली शमय है यह शमय खुद को शाबिद करने वाला शमय है यह शमय खुद को एशा कोई दिखाने का शमय है दोसों सभी लोग जो लोग आपके नाकामयाबी दिखना चाते थे उनको अपना कामयावी का जहंडा दिखाने का शमय है, जिया दोस्वों शमय बहुती बलवान है, दोस्वों बश आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुती ज़्यदा उश्चक है, जैसे कि दोस्वों अगले चार दिनों तक, दोस्वों कोई भी कार आप बेफुजिल के कारे बिल्कुल भी मत केज़ेगा, जैसे कि दोस्वों गलत धंदी हो जाते हैं, दोस्वों इस परकार के दो नमर के धंदे आपको भूल कर भी नहीं करना है, इस वफरांदी दोस्वों हम आप शिपी को बता दें, कि अबले चार दिनों में आपको अपने जुनकाल में जो बहुती अच्छी आपकी कुंडली में हैं, अगर किशी व्यक्ति का आप शलहा मानेंगे, तो उनकी कुंडली की स्तती अश्मी बूरी हो जाएगी और दोस्वों उनका परवाव शिपी की जुनकाल में भी बुरा होगा, इसलिए दोस्वों इन्हें चार दिनों के अंदर इस बात का ध्यान लगना सबसे जज्यादा आउश्य होगे, कि जुदो चार तक आपको किशी के भी, उपर आंख मून कर भरुशा नहीं करना है, जाए दोस्वों कोई बी कितना गरेबी इंसान हो, कोई भी आपको दोखा मिलने के परबल समाना है, कि उद्रू सब्धों श चेत्र में जाने वाले हुआ पर आपको शवलताओं की प्राप्ति होगी धन शंबंद की जो भी करिक्रिया हैं यश्मिया की आगे बढ़ने वाले हैं और दोसों शत्रू भी परवल होंगे जब आपको शवलताओं मिलती है तब तब शत्रू आपके परवल होती हैं तब तक करेंगे तो दोस्तों आपके कुण्डली में जो भी अशुभ गरा है जो भी आपको नुक्शान पर साना चाहता है वो भी शान होगी निर्मान है शी दोस्तों इस मैं शिव नाम का शिवयोग है तो दोस्तों इंशक्षात भगवान भोले अगले चाहर दुनों के अंदर आपको बश इनी बातों के ध्यान रखना है शादे शाद दोस्तों हम आप श्यूव गोड़ा दें कि धनकी देवी मांगता लक्षमी और देवों के देव महादया आप श्यूव के जुनकाल में आपके घर आने वाले हैं तो दोस्तों कोई भी जूठा आपको घर में नहीं फैलाना है दोस्तों छोटे बच्चों पर आपको गुशा नहीं करना है घर की इस्तरियों का आपको अपमान भूल कर भी नहीं करना है जे दोस्तों किशे के भी बारे में आपको बुरा नहीं सुझना है किसी के भी प्रति आपको गलत भावनाएं अपने अंदर भूल कर भी नहीं लाने है जे लूसोม हम आक्षव को बता दें कि ये बातें हमेशा اिश्वर को ही प्रशन आती है जो लोग एशे कारियों को अपनाती है उनके जनकाल में इश्वर हमेशा प्रशन रहती है जे लूसों आपको धन की दिवी माता लक्षमी को प्रशन न करना है तो दोस्वों कोई भी स्तरी हो चाहिए वो आपकी माँ हो बेहन हो बेटी हो या पिर दोस्वों समाज के कोई भी स्तरी हो उन्हें भूल कर भी अब सब्द नहीं बोलना है ना है उन्हें चिडाना है ना है उन्हें परिशान करने की कोई भी कहर करने हैं दोस्तों अगर आप इशा करेंगे तो धन की दिवी माता लक्षमी आप शिबी के घर में बिरेजमान होंगे गर में जो भी शंकnaire है पेशों के लेकर जो भी आर्तिक दंग्या है धन को लेकर थन को वे इशारे आर्तिक दंग्या शमापट हो जाएंगी और धन की दिमाता लक्ष्मी कवार आपशिभी के जिवनकाल पर रहने वाले हैं जिया दोसों इश्कु प्रांदी दोस्तों हम आप शुप को बिदा दें कि ये ये यश्मी आपको अपने जुकाल में कौन-कौन शे महत्पून उपाई करना है जिया दोसों धनकी दोई मानतलक्षमी और भगवान भुलिनात आप शुप के जुनकाल में आये हैं तो दोसों युशे में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत यदा जर्विव होंगे जीए दोसों इश्क्यो प्रांदी दोसों हम आपको कुछ महत्पून बातों को भी बताएंगे जिसे के कुछ चीजों का दान आपको अगले चार दिनों तक भूल कर भी नहीं करना है जिया दोसों हम आप शुक बदादें कि दोसों अगले चार दिनों के अंदर आपको जाड़ू को किशी को भी दान में नहीं देना है इसे दोस्तों आपके घर में जो भी धन की देवी माताल लक्षमी आई है वो रुष्टो जाएंगी जहाड़ू का दान करने से घर में कभी भी धन की धन नहीं टिकता है जहाड़ू इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शिप को बदा दें इस्टिल के वस्तों का भी दान लेकिन खराब और उप्यों किया गया तेल का दान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। विद्वता का वाश होता है दोस्तों वो हमेशा के लिए हर जाते हैं इसलिए दोस्तों इशा आप अगले चार दिनों में भूल कर भी मत किजेगा जे दोस्तों और बास्वी भोजन का दान आपको जीवन भर भी नहीं करना है लेकिन दोसों चार दिनों में हम आपको इश्री बताए हैं कि दोसों चार दिनों में जो घरों के स्थिती है वो बहुत ही परवल है जी दोसों इश्रा करना दोसों आपको बहुत ही मुश्किलों का शामना करवाता है दोस्वों हमेशा घर में विवाद होंगी और कोट का चेहरी के मामले पढ़ेंगे और धन की खर्चा बहुत ज़्यादा होंगी जिन्तों इसलिए आप इनका खास ध्यान रखें इसको परांदे दोस्वों हम आप शिवी को बतादे कि यश्मी कौन से कारे आपको करना है दोस्वों अगले चार दिनों में आप शिवी को अपने जुनकाल में बहुत शारी परविड़तन लाने हैं जो कि हमने आपको बताए हैं इसको परांदे दोस्वों कौन से उपाय आपके बहुत ज़्यदा प्रशन हो जी दोसों इनके लिए आपको क्या करना है कि शुक्रवार की शाम को तुलसी के पोधे के शामने गाय के घी का दीपक जलाए और ओम श्रींग श्रींग मंत्र का आपको जाब करना है दोस्तों इस उपाई शे आर्थि घानी कम होती है और धन श्यदेव भड़ता है और दोस्तों धनानी कभी भी नहीं होती है अगर आपके घर में शंग है तो दोस्तों मोती का व्यश्ता करके उनमें जरूर ही रखिएगा इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बदा दें कि अगले चार दिन्यों में आप शाम को एक उपा हैं जी हैं दोस्तों एशा करने से दोस्तों आपके मन में आपके जो भी कियेगे पाप हैं उनका चैव होगा शादी दोस्तों एशिव विक्ति पर हमेशा धन के दिवी माताल लक्षमी का वास्तों होता ही है शादी सा दोस्तों हमेशा उनके जुनकाल में खोशियां होते है और वगवान शीव भी उनसे प्रस्टन होते हैं जी हैं दोस्तों क्यों दोस्तों हम आप शुग वाद गारें की मुथ्टाललक्श्मी का श्रमद भी शीव से है इसलिए दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है और घर में चुटमै माताललक्श्मी और घर में आए महमानों के लिए घर में आए देव देवदाओं के लिए भी शब्चेदा महत्पुन है जो दोसों हमेशा आपको सुबा और शाम की समय घर में दूप दिखाने है दोसों इनसे घर में आए जोवी मताल लक्ष्मी और भगवान शीव है वो प्रेशन होंगे और दोसों आपके मन में आपके शरिट में घर में हमेशा ही शान्ति के अस्तापना होगी जो भी आपके अंदर रोग हैं जो भी शेक कश्टे हैं गिरी कलेशें अकाश्मिक दुर्गटना आप शिवी की जुनकाल में होने लगती है दोसो उन शबिष्य आपको मुख्ति मिलेगी और भगवान शिव और माता लक्षमी जी के अशरवाशे आप शिवे की घर में नकारत मुखता हमेशा खत्म हो जाएंगी जो भी नकारत मुख उड़ जाये हैं वास्तो दोश है उन शबिष्य मुखति मिलेगी दोसों अगले चार दिनों के अगर अगले चार दिनों के अंदर इशाप करते हैं तो दोसों गरन नचत्रों की बिस्तिती बहुत ये अच्छी होने वाली है जी दोसों दोसों इदियाक उपने जिवनकाल में धन्शमती और मांशमन पाना चाहते हैं तो दोस्तों हम आप शुब को इदा दें कि आपको हमेशे अगले चार दिनों के शमे में माताल लक्षमी और भगवान शिवी के मनशे पूजा करनी है जिन दोस्तों हम आप शुब को बदा दें कि भगवान शिवी को बिलपत और दूद अवश्य अर्पिद कीजेगा उनका घर में भी दिजेगा और दोस्वों घर के शवी परिवारों में उने बाढ़ना है दोस्वों इस बात का ध्यन रखेगा दोस्वों अगले चार दिनों के अंदर यदि आप गरीबों जरुत मन्नों को कुछ ना कुछ दान करते हैं दोस्वों धार में कुछ ना कुछ दान करत हैं तो दोस्तों इशा करना आक्षिभ के लिए जुनकाल में बहुत यदा, कारगर शाविद होंगे और बगवान भूली नाद और माताल लख्ष्मी हमेशा आपके जुनकाल में प्रशन रहेंगे जिए को प्रांते हैं हम आप चैसे के अगले पर दोस्तों आप शुरात्विक भोजन कर सकते हैं यह आपके लिए बहुत ही महत्पुर्ण शाबिद होगे जी हैं अगर आप करेंगे तो आपके घर में माताल क्षमी और भगवान भुष्ण प्रशन होगे और आपके घर में वाशच करेंगे आपके माशिक शान्ती शमी ब दुर्गटना है दूस्वों वेश भी टल जाएंगी रात्री को शोने से पहले आपको कपुट जला कर ही शोना है जिए दूस्वों ये अगले चार दनों के लिए सबसे जदा लाबकारे शाबदों के कि दूस्वों धनकी देवी माताल लक्ष्मी और भगवान भुलिनात के स्तिती अश्मी आपके कुटली में अच्छे हैं जिनने दूस्वों आपको जानना है और इने जरूर ही करना है इश्कुप्रांदी दूस्वों हम आप शुक बता दे कि अगले चार दिनों तक तवे को शदे भी लिप्टा कर पार रखना है जे दूस्वों इश्वा, मना जाता है कि तवे को खड़ा करके रखनेशे, घर में लडाई होती है इश्के लावाय भी घर में जो भी देवी देवताते हैं वो भी रुष हो जाते हैं. तो दोसों ध्यान रखेगा, ध्यान शे भी आप इशकार को करना है, कि घर में जब भी आप रोटी पगाते हैं, तो उस तवे को हमेशा ही आप सिधा करके रखें, कभी भी दोसों गेश पर खाली नहीं छोड़ें, जी हैं दोसों, कुछ लोगों की आदत होती है, कि वे रोट कि शेकने के बाद उन्हें खाली तवाही गेस पर छोड़ देते हैं, यूँ ही छोड़ देते हैं, कि अगले चार दिनों में आप इस बात का खास दियान रखें, साथी साथ दोस्तों हम आप शुक बदा दे कि अगले चार दिनों में आप अपने घर की शिफाई जब भी कर करना हैं, भगवान भोले दोस्तों एतने भोले हैं कि मातरी की विल्पतr ही, वो बहुत ही प्रशन हो जाते हैं, मनिता है कि जो भी शिविलिंग पर नेमित रूप शे बिलपत्र चढ़ाता है उसकी हर तरह की मानो कामनाएं भगवान बुरेनात पूरी कर देते हैं इसके अलाव भगवान शिव को शमी के भी पत्ते बहुत यह पशंद होते हैं इसलिए शावन के हर दिन शिविलिंग पर शमी के भी पत्ते चढ़ाना चाहिए जिए दोसों भगवान शिव का दोसों दू दोर गंगा जल से भिशे करने से शबी व्यक्ति को शिव फलों की प्राब्दी होती है शिव शिव को काफी यह प्रशंद होते हैं इसलिए दोसों भगवान शिव को प्रशंद करने के लिए भगवान शिव की गिरपा पाने के लिए दोसों इन भातों का आप बिल्कुल ही खास जैन रखेगा जिए दोसों शादिशा दोस्तों हमाप शुव को दादे की धनकी दिवी माताल लक्ष्मी को प्रेशन करने के लिए आपको शुकरवार की दिन माताल लक्ष्मी जी की मंदर में एक जटावाला नार्यल कमल फूल शवा मिटर गुलाबी या फिर शफेद कफड़ा चमेली का तेल दही शफेद मिठाई एक जोड़ा जनेव शाथ माताजी को अरपित करना है इसकी बाद दोस्तों कपूर और देशी घीशे आर्ती करें और शुरी शुद्कापाट करें जो तो दोस्तों हम आप शुब बता दें कि जो भी पेशों से शमंदी शमयशा है उन शभी शे आपको मुक्ती मिलेगी जिहां दोस्तों जो भी आपकी जुनकाल में शमयशा है वो शभी खत्म होंगी माताल लक्षमी आपकी जुनकाल में बहुत यदा परशन होंगी तो द दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक कि लिए आप शिवी का धन्यवाद, आप शिवी का दिन शुभ हो, मंगल मैं हो.